नमस्कार, VKBNews के खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मंत्री नवाब मलिक समीर वानखेड़े के खिलाफ लगातार बम फोड़ते जा रहे हैं। अब उन्होंने एक और फोटो बम फोड़ा है। समीर के निकाह की तस्वीर सोशल मीडिया पर जारी करते हुए लिखा, कबूल है, कबूल है, कबूल है। ये क्या किया तूने समीर दाऊद वानखेड़े। इसी बीच अभिनेता मुकेश खन्ना ने एक्ट्रेस कंगना रनौत को उनके भीख वाले बयान के लिए लताड़ लगाई है। उन्होंने कंगना को इस बयान के लिए चापलूस कहा है। उधर आमिर खान की तीसरी शादी की अपुष्ट खबर ने लोगों को हैरान कर दिया है। कुछ विश्वास कर रहे हैं, कुछ नहीं। सोशल मीडिया पर इसे लेकर कयासों का दौर जारी है। दूसरी तरफ विदेशी शराब के उत्पादन शुल्क को 300 से घटाकर 150% करने के फैसले की भाजपा ने कड़ी आलोचना की है। तो ठाणे जिले के उल्हासनगर इलाके में आर्थिक तंगी से परेशान एक दंपत्ति ने अपने 5 और 6 साल के दो बच्चों को सोता छोड़ आत्महत्या कर ली। प्रदेश के इन 5 बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
महाराष्ट्र सरकार में कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े पर फिर हमला किया है। अब मलिक ने समीर के निकाह की तस्वीर सोशल मीडिया पर जारी कर दी है। मलिक ने समीर वानखेड़े की निकाह की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, कबूल है, कबूल है, कबूल है। यह क्या किया तूने समीर दाऊद वानखेड़े। मलिक ने दावा किया है कि यह तस्वीर समीर की है जिसमें वह टोपी पहनकर बैठे हैं और निकाहनामे पर साइन करते नजर आ रहे हैं। क्रूज पार्टी के बाद से ही नवाब मलिक लगातार समीर वानखेड़े पर हमलावर है। फिरौती के साथ ही फर्जी जाति प्रमाण पत्र के आधार पर नौकरी का आरोप भी लगाया। मलिक ने वानखेड़े पर आरोप लगाया है कि वह एक मुसलमान थे जिन्होंने फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर खुद को एससी बताते हुए नौकरी पाई। नवाब ने समीर के स्कूल के सर्टिफिकेट जारी किए, तब समीर की तरफ से बर्थ सर्टिफिकेट जारी कर बचाव किया गया था। समीर के पिता ने मानहानि का मुकदमा भी किया है जिस पर आज सुनवाई होनी है। इससे पहले नवाब मलिक ने क्रूज ड्रग्स मामले में गवाह केपी गोसावी और एक इन्फॉर्मर के बीच की एक कथित व्हाट्सएप चैट शेयर कर वानखेड़े पर हमला बोला था। मलिक ने समीर वानखेड़े और काशिफ खान के संबंधों पर भी सवाल खड़े किए थे। टीवी के शक्तिमान मुकेश खन्ना उन चंद एक्टर्स में से है जो हर मुद्दे पर अपनी राय रखते हैं। अब उन्होंने एक्ट्रेस कंगना रनौत को उनके भीख वाले बयान के लिए लताड़ लगाई है। उन्होंने कंगना को इस बयान के लिए चापलूस कहा है और कहा कि ये उनकी अज्ञानता दर्शाता है जो उन्होंने पुरस्कार मिलने के बाद आजादी को लेकर ऐसी बातें कही है। मुकेश खन्ना ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा है कि कई लोग बार-बार मुझसे कह रहे हैं कि आपने देश के इंडिपेंडेंस पर किए गए कटाक्ष पर कोई टिप्पणी नहीं दी, क्यों? तो मैं बताऊं, दे चुका हूं, पर शायद पढ़ा नहीं गया, तो सोचा पब्लिक ही कर दूं। मेरे हिसाब से ये स्टेटमेंट बचकाना था, हास्यास्पद था, चापलूसी से प्रेरित था।
अज्ञानता दर्शाता था या पद्म अवार्ड का साइड इफ़ेक्ट था। मैं नहीं जानता, पर सब ये जानते हैं और मानते भी है कि हमारा देश आज़ाद उन्नीस को 15 अगस्त को ही हुआ था। इसको अलग जामा पहनाने की कोशिश करना भी किसी के लिए मूर्खता से कम नहीं होगा। हकीकत यह है कि अंग्रेज़ी हुकूमत के, के मन में अगर किसी किसी ने भगाने का खौफ पैदा किया तो वो था देश के असंख्य क्रांतिकारियों का बलिदान, सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज का डर और अपने ही सैनिकों की बगावत। तो कृपया ऐसे विवादित बयान न दें। इससे पहले मुकेश खन्ना वीरदास के दो भारत वाले बयान पर भी गुस्सा ज़ाहिर किया था। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि जितनी तालियाँ वीरदास को मिली, उतने ही कोड़े हमारे देशवासियों की तरफ़ से उसे मिलने चाहिए। कैटरीना कैफ विकी कौशल की शादी का बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है कि आमिर खान की तीसरी शादी की अपुष्ट खबर ने लोगों को हैरान कर दिया है। कुछ विश्वास कर रहे हैं तो कुछ नहीं। सोशल मीडिया पर इसे लेकर कयासों का दौर जारी है। पिछले दिनों ही आमिर खान ने अपनी पत्नी किरण राव से अलग रहने का ऐलान किया था। उस दौरान दोनों ने एक स्टेटमेंट जारी कर कहा था कि अब हम दोनों पति पत्नी नहीं है, बल्कि हमको पेरेंट्स और एक दूसरे के परिवार के तौर पर होंगे। तब आमिर के दूसरे तलाक के बाद सोशल मीडिया पर उनकी को एक्ट्रेस फातिमा खान शेख ट्रेंड होने लगी थी। लोगों ने आमिर किरण के अलगाव के लिए फातिमा को जिम्मेदार ठहराया था। अब सोशल मीडिया पर ऐसी चर्चा तेज हो गई है कि आमिर खान जल्द ही तीसरी शादी करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि आमिर खान शादी का ऐलान अपनी अपकमिंग फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा की रिलीज़ के बाद करेंगे। उनकी दुल्हन एक्ट्रेस फातिमा सना शेख होंगी। ये पक्के से नहीं कहा जा सकता, लेकिन चर्चा तेज है। बता दें कि फातिमा ने आमिर की फ़िल्म दंगल में उनकी बेटी का किरदार निभाया था। यह एक्ट्रेस आमिर की बेटी आयरा से सिर्फ़ पाँच साल बड़ी है। राज्य सरकार ने विदेशी शराब की कीमतों में 50 फ़ीसदी की कमी करने का फैसला लिया है। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि राज्य में दूसरे राज्यों से शराब की तस्करी न हो सके। फ़िलहाल महाराष्ट्र के पड़ोसी राज्यों की तुलना में यहाँ विदेशी शराब महँगी है। विदेशी शराब के उत्पादन शुल्क को 300 से घटाकर 150 प्रतिशत करने का फैसला लिया गया है। इसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है। भाजपा ने इसकी आलोचना की है। प्रदेश भाजपा आध्यात्मिक प्रकोष्ठ के अध्यक्ष आचार्य तुषार भोसले ने कहा कि राज्य सरकार पेट्रोल डीजल पर वैट टैक्स कम करने के लिए तैयार नहीं है, पर शराब पर टैक्स में कमी कर रही है। उन्होंने कहा कि यह महाविकास आघाड़ी नहीं, बल्कि मध्य विकास आघाड़ी है। वहीं आबकारी विभाग का कहना है कि उत्पाद शुल्क अधिक होने से चोरी छुपे राज्य में विदेशी शराब का आयात किया जाता है, पर उत्पाद शुल्क में कमी से शराब की तस्करी और मिलावट शराब पर भी रोक लग सकेगी। हालाँकि अभी भी महाराष्ट्र में अन्य राज्यों की तुलना में अधिक एक्साइज ड्यूटी वसूला जा रहा है। यह टैक्स दिल्ली में 90, तमिलनाडु में 70, बंगाल में 40 फ़ीसदी है। गौरतलब है कि आयात की जाने वाली विदेशी शराब से राज्य को सालाना 100 करोड़ का राजस्व मिलता है। उत्पादन शुल्क में कमी से विदेशी शराब का आयात बढ़ने की उम्मीद है। इससे राज्य का राजस्व 250 करोड़ रुपए तक पहुँच सकती है।
बेरोजगारी ने जीवन को मुश्किल में डाल दिया है। कोरोना काल में अनेक परिवार ऐसे हैं जिनके सामने भुखमरी की स्थिति पैदा हो गई है। कर्ज देने वाले भी अब कतराने लगे हैं। ठाणे जिले के उल्हासनगर इलाके में इसी तंगी से जुड़ा हैरान करने वाली घटना घटी है। आर्थिक तंगी से परेशान एक दंपति ने अपने पाँच और छह साल के दो बच्चों को सोता छोड़ आत्महत्या कर ली। बच्चे सोकर उठे तो उन्होंने माता पिता का शव घर में फंदे से लटकता देखा। इसके बाद उन्होंने मामले की जानकारी पड़ोसियों को दी। उक्त दंपति राजीव गांधी नगर में अपने दो बच्चों के साथ रहता था। पति फर्नीचर का काम करता था, जबकि पत्नी लोगों के घरों में काम करती थी। पड़ोसियों से पूछताछ में खुलासा हुआ है कि दोनों का काम न होने के चलते आर्थिक तंगी से जूझ रहे थे। पुलिस को शक है कि आर्थिक तंगी आत्महत्या की वजह हो सकती है। बच्चों ने जब पड़ोसियों को मामले की जानकारी दी तो उल्हासनगर पुलिस को इसकी सूचना दी गई। पुलिस मौके पर पहुंची और घटनास्थल की छानबीन के बाद शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। सीनियर इंस्पेक्टर ने बताया कि उक्त व्यक्ति के माता-पिता डोंबिवली इलाके में रहते हैं। उन्हें घटना की सूचना दे दी गई है। मामले की छानबीन की जा रही है।
पंजाब में फिर आतंक की आशंका जताई जा रही है। एक बाइक सवार ने आर्मी कैंप पर ग्रेनेड से हमला कर दिया। इस घटना के बाद सुरक्षा बढ़ा दी गई है, साथ ही पूरे पंजाब में अलर्ट जारी कर दिया गया है। उधर उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आयोजित किसानों की महापंचायत पर आज सभी की नजर टिकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ तीनों नए कृषि कानूनों को वापस लिए जाने का ऐलान के बाद ये पहली महापंचायत है। इसी बीच दूसरे राज्यों का नंबर लेकर लोग बिहार में अब गाड़ी नहीं चला सकेंगे। बिहार में गाड़ी चलाने के लिए ये जरूरी है कि राज्य का स्थायी नंबर हो। ऐसा नहीं करने वालों पर पांच हजार का जुर्माना लगाया जाएगा। तो एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने चेतावनी दी कि अगर सरकार एनपीआर और एनआरसी कानून लाएगी तो हम एक और नया शाहीन बाग खड़ा कर देंगे। इसके अलावा मध्य प्रदेश में बना ताजमहल चर्चा में बना हुआ है। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में एक शख्स ने अपनी पत्नी को ताजमहल जैसा दिखने वाला घर ही तोहफे में दे दिया। इसे बनाने और सजाने में पूरे तीन साल का वक्त लगा है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ। पंजाब के पठानकोट जिले में आर्मी कैंप पर ग्रेनेड से हमला किया गया है। ग्रेनेड कैंप के त्रिवेणी गेट पर फेंका गया। हालांकि हमले में कोई जानमाल का नुकसान नहीं हुआ, लेकिन पूरे पंजाब में अलर्ट जारी कर दिया गया है। अमृतसर, जालंधर, बठिंडा, गुरदासपुर और अन्य सभी शहरों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। बताया जा रहा है कि आर्मी कैंप के गेट से एक बारात निकल रही थी। उसी समय मोटरसाइकिल पर सवार होकर एक युवक गुजरा। इसी बाइक सवार पर ग्रेनेड फेंकने का शक है। ब्लास्ट के बाद ग्रेनेड का हिस्सा बरामद कर लिया गया है। पंजाब का पठानकोट जिला भारतीय सेना के सर्वाधिक महत्वपूर्ण ठिकानों में से एक है। यहाँ पर भारतीय वायुसेना का स्टेशन, सेना का गोला बारूद डिपो और दो बख्तरबंद ब्रिगेड व बख्तरबंद इकाइयां हैं। पठानकोट में वायुसेना के एयरबेस पर 2 जनवरी 2016 को आतंकी हमला हुआ था।
भारतीय सेना की वर्दी में आए हथियारबंद आतंकियों ने इसे अंजाम दिया था। इसमें सात जवान शहीद हुए थे। अभी दो दिन पहले ही फिरोजपुर ज़िले की तहसील जीरा के गाँव सेखा से टिफ़िन बम मिला था। बम को टिफ़िन में बंद कर ज़मीन में दबाया गया था। इसके अलावा गत 15 सितंबर को दो युवक मोटरसाइकिल पर बम प्लांट करके इसे जलालाबाद की सब्ज़ी मंडी में खड़ा करने जा रहे थे। मगर ये बम रास्ते में ही बीच बाज़ार फट गया था और बलविंदर सिंह नामक युवक के चिथड़े उड़ गए थे। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आयोजित किसानों की महापंचायत पर आज सभी की नज़र टिकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ़ तीनों नए कृषि कानून को वापस लिए जाने के ऐलान के बाद ये पहली महापंचायत है। यहाँ पहुँचे भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने कहा कि तीन कृषि कानूनों के अलावा किसानों के अभी और कई मसले हैं। उन किसानों का क्या जो आंदोलन में शहीद हो गए? शहीद किसानों के लिए स्मारक बनवाया जाए, एमएसपी गारंटी कानून बने और गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र को बर्खास्त किया जाए। सरकार से टेबल पर बैठकर बातचीत के बाद ही घर वापसी होगी। एक साल में जितने भी घटनाक्रम हुए, उन पर सरकार बात करे और एक स्पष्ट पत्र जारी करे। ये आज देश की संपत्ति मंडियों की जमीनों को बेच रहे हैं, उस पर कौन बात करेगा? यह आंदोलन एक साल से चल रहा है और यह आंदोलन सिर्फ़ तीन कृषि कानून पर नहीं है, इसके साथ एमएसपी और बिजली अमेंडमेंट बिल भी है। जब तक बातचीत नहीं होगी, तब तक किसान वापस नहीं जाएगा। बताया जा रहा है कि इस आंदोलन में अब तक छोटे बड़े 200 से ज़्यादा किसान संगठन शामिल होंगे। पंचायत को लेकर लखनऊ पुलिस अलर्ट पर है। सुरक्षा के पुख्ता इंतज़ाम किए गए हैं। वहीं आसपास के जिलों से आने वाले किसान नेता को नजरबंद कर दिया गया है। उन्हें रोक दिया गया है। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड समेत कई राज्यों के लोग महापंचायत में शामिल होने आ रहे हैं। दूसरे राज्यों का नंबर लेकर लोग बिहार में अब गाड़ी नहीं चला सकेंगे। बिहार में गाड़ी चलाने के लिए ये ज़रूरी है कि राज्य का स्थायी नंबर हो। ऐसा नहीं करने वालों पर पाँच हज़ार का जुर्माना लगाया जाएगा। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि झारखंड या देश के अन्य राज्यों से निबंधित वाहनों का बिहार में अवैध रूप से स्थायी तौर पर परिचालन करने वाले वाहन मालिकों पर कार्रवाई की जाएगी। सभी डीटीओ, एमवीआई और ईएसआई को विशेष अभियान चलाकर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। दूसरे राज्यों का नंबर लेकर बिहार में गाड़ी चलाने वाले 21 वाहन मालिकों पर कार्रवाई की गई, जबकि मोटर वाहन अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत चार सौ सत्तासी वाहन चालकों पर कार्रवाई की गई। इसमें seat belt, helmet, fitness, insurance आदि की भी जाँच की गई। जुर्माना के साथ विभिन्न धाराओं के तहत चौपन वाहनों को भी जब्त किया गया है। परिवहन सचिव ने कहा कि टैक्स चोरी के उद्देश्य से वे अन्य कारणों से वाहन मालिक लग्जरी और अन्य वाहनों का रजिस्ट्रेशन झारखंड से कराते हैं और चोरी छिपे स्थायी तौर पर बिहार में परिचालन करते हैं। ये मोटर वाहन अधिनियम का उल्लंघन है। इससे बिहार को राजस्व का नुकसान हो रहा है। झारखंड या अन्य राज्य के वास्तविक वाहन मालिकों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
कृषि कानूनों की वापसी के बाद अब सीएए कानून को भी वापस लेने की मांग जोर पकड़ने लगी है। एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने चेतावनी दी कि अगर सरकार एनपीआर और एनआरसी कानून लाएगी तो हम एक और नया शाहीन बाग खड़ा कर देंगे। ओवैसी ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी देश के सबसे बड़े नौटंकीबाज हैं और गलती से उन्होंने राजनीति में प्रवेश कर लिया है, नहीं तो फिल्म उद्योग के लोगों का क्या होता। सभी पुरस्कार मोदी द्वारा जीते जाते। तीन कृषि कानूनों को निरस्त करने की घोषणा के बाद प्रधानमंत्री ने कहा था कि उनकी तपस्या में कुछ कमी थी। ये हमें बताता है कि हमारे प्रधानमंत्री कितने बड़े अभिनेता हैं। असली तपस्या किसानों ने अपने विरोध प्रदर्शन में की थी, जिसके दौरान उनमें से लगभग 750 की मौत हो गई थी। एआईएमआईएम प्रमुख ने दावा किया है कि प्रधानमंत्री मोदी ने आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर किसानों को खुश करने के लिए कृषि कानूनों को रद्द करने की घोषणा की है। मुस्लिम मतदाताओं को एकजुट होने का आह्वान करते हुए उन्होंने कहा कि जब ठाकुर, ब्राह्मण, यादव, कुर्मी एकजुट होकर मजबूत हो सकते हैं तो आप क्यों नहीं। उन्होंने भाजपा सरकार पर प्रहार किया और उन्हें मुस्लिम समुदाय के पिछड़ेपन और बेरोजगारी के लिए जिम्मेदार ठहराया और कहा कि आज यूपी में अंसारी समुदाय और कुरैशी समुदाय बर्बादी के कगार पर है। सरकार सिर्फ दिखावा कर रही है, इस समाज के लिए कोई काम नहीं किया गया है। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में एक शख्स ने अपनी पत्नी को ताजमहल जैसा दिखने वाला घर ही तोहफे में दे दिया। इसे बनाने और सजाने में पूरे तीन साल का वक्त लग गया। जानकारी के मुताबिक इस घर में चार बेडरूम, एक किचन, लाइब्रेरी, मेडिटेशन रूम तक है। इस आलीशान घर का क्षेत्रफल मीनार के साथ 90 बाय 90 बताया जा रहा है। हूबहू ताजमहल जैसा दिखने वाला ये घर मध्य प्रदेश के शिक्षाविद आनंद प्रकाश चौकसे ने बनवाया है। उन्होंने बताया कि वह जब भी ताजमहल को देखते थे तो मलाल होता था कि ये मध्य प्रदेश में क्यों नहीं है। ऐसे में उन्होंने अपनी मोहब्बत अपनी पत्नी मंजूषा चौकसे को तोहफे में ताजमहल जैसा घर ही दे दिया। इंजीनियर प्रवीण चौकसे के मुताबिक इस घर की ऊंचाई 29 फीट रखी गई है। इसमें ताजमहल जैसे मीनार की हूबहू नकल बनाई गई है। इसके अलावा घर का फर्श राजस्थान के मकराना से बनाया गया है। घर के अंदर की नक्काशी बंगाल और इंदौर के कारीगरों ने की है, तो फर्नीचर सूरत और मुंबई के कलाकारों ने बनाया है। घर में एक बड़ा हॉल, दो बेडरूम नीचे और दो बेडरूम ऊपर है। इस ताजमहल को देखने लोग दूर दूर से आने लगे हैं। चौकसे ने कहा कि मुझे अपार खुशी हो रही है कि मैंने इस प्रदेश को कुछ दिया है जिसे लोग याद रखेंगे। देशवासियों के लिए एक राहत भरी खबर है। ब्रिटेन ने कोवैक्सीन को अपनी स्वीकृत टीकों की लिस्ट में शामिल कर लिया है। ये टीका लेने वालों को अब वहां क्वारंटाइन नहीं होना पड़ेगा। दूसरी तरफ जर्मनी में मछली पकड़ने का 12,000 साल पुराना उपकरण मिला है। ये कांटा इजरायल के हुला घाटी में जॉर्डन नदी में मिला। इस बीच पाकिस्तान ने फिर जहर उगला है। वहां के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार मोईद यूसुफ ने प्रधानमंत्री मोदी को हिटलर करार देते हुए कहा कि वे आज दुनिया के सबसे बड़े फांसीवादी नेता हैं। उधर पाकिस्तान के ग्वादर में चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे यानी सीपीईसी का जबरदस्त विरोध हो रहा है। धरना प्रदर्शन तक शुरू हो गया है। तो तालिबान प्रशासन ने नए इस्लामिक दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसके मुताबिक देश में टेलीविजन चैनलों पर सीरियल या डेली सोप में महिला एक्ट्रेस नहीं दिखाई जा सकती। यही नहीं, महिला टीवी जर्नलिस्ट को रिपोर्ट पेश करते समय हिजाब पहनना होगा, जिसे लेकर विरोध शुरू हो गया है।
दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
भारत की स्वदेशी कोरोना टीका कोवैक्सीन ले चुके लोगों के लिए ब्रिटेन ने बड़ी राहत दी है। उसने कोवैक्सीन को अपनी स्वीकृति टीकों की लिस्ट में शामिल कर लिया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO की मंजूरी के बाद ब्रिटेन ने कोवैक्सीन को हरी झंडी देने की घोषणा की थी। ब्रिटेन के इस फैसले से उन हजारों भारतीय यात्रियों को राहत मिलेगी जो कोवैक्सीन ले चुके हैं और अनुमति मिलने का इंतजार कर रहे थे। ब्रिटेन सरकार ने कोवैक्सीन के साथ साथ चीन की सिनोवेक और सिनोफार्म कोवैक्सीन को भी स्वीकृति वैक्सीन लिस्ट में शामिल किया है। कोवैक्सीन भारत में इस्तेमाल की जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी वैक्सीन है। पहले यह टीका लगवा चुके यात्रियों को यूनाइटेड किंगडम जाने के बाद क्वारंटाइन में रहना पड़ता था। 22 नवंबर सुबह 4 बजे से नियम लागू हो गए और अब ऐसा नहीं होगा। बताते चले कि कोवैक्सीन लगाने वाले कोरोना मरीजों पर इसका असर अच्छा दिखा है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार यह टीका कोरोना मरीजों पर सतहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत प्रभाव दिखाया है। वायरस के नए डेल्टा स्वरूप के खिलाफ यह पैंसठ दशमलव दो प्रतिशत कारगर है। कंपनी ने जून में कहा था कि उसने तीसरे चरण के परीक्षणों से कोवैक्सीन के प्रभाव का अंतिम विश्लेषण किया है। जर्मनी में एक पुरातत्व शोध संस्थान के शोधकर्ताओं को मछली पकड़ने का 12,000 साल पुराना अविश्वसनीय उपकरण मिला है। अब तक जो साक्ष्य मिले हैं उनके मुताबिक सबसे पहली ज्ञात इंसानी सभ्यता केवल 5 से 6,000 साल पुरानी है। ऐसे में 12,000 साल पुराना मछली पकड़ने का कांटा मिलना यह अपने आप में दुर्लभ घटना माना गया है। पुरातत्वविदों का यह कांटा इजराइल के हुला घाटी में जॉर्डन नदी में मिला है। मछली पकड़ने का यह कांटा आकार में आश्चर्यजनक तरीके से आधुनिक कांटों के बेहद करीब है और हस्तकला का बढ़िया उदाहरण है। इसको इस तरह से बनाया गया था ताकि मछली फंसने के बाद फिर भाग न सके। शोधकर्ताओं को हड्डियों से बने कुल 19 कांटों और खांचेदार पत्थर मिले हैं। शोधकर्ताओं का मानना है कि इन पत्थरों का इस्तेमाल मछली पकड़ने के डंडे के वजन के लिए किया जाता था। करीब 12,000 साल पहले इस समय शुरुआती इंसान घुमंतु शिकारी की बजाय धीरे-धीरे समुदायों में रहकर शिकार करने लगा था। जो कांटे मिले हैं वे एक ही डिजाइन के नहीं हैं। इससे पता चलता है कि शुरुआती दौर के इंसान अलग-अलग तरीके जानवरों के लिए अलग-अलग आकार के कांटों का इस्तेमाल करते थे। प्रत्येक कांटा आकार, विशेषता और डिजाइन में अलग है। ये इंसान जानते थे कि किस मछली का शिकार करने के लिए किस तरह के कांटे की जरूरत है। पाकिस्तान के बड़बोले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार मोईद यूसुफ ने भारत और पीएम मोदी के खिलाफ जहर उगला है। पाकिस्तानी एनएसए ने भारत पाकिस्तान रिश्तों पर कहा कि पीएम मोदी हिटलर के बाद दुनिया के सबसे बड़े फांसीवादी नेता है। उन्होंने कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान में एकजुटता नहीं बनने पर चिंता जताई और कहा कि पाकिस्तान के सर्वोच्च राष्ट्रीय हित की रक्षा के लिए कश्मीर और राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर आम सहमति जरूरी है।
मोईद यूसुफ ने कश्मीर पर भी जहरीला बयान दिया और दावा किया कि मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। एक साक्षात्कार में मोईद ने कहा कि देश में आंतरिक और बाह्य खतरों का सामना करने के लिए सरकार आम सहमति और संवाद में भरोसा करती है। इससे पहले भी मोईद यूसुफ भारत और पीएम मोदी के खिलाफ कई बार जहरीले बयान दे चुके हैं। पिछले दिनों मोईद यूसुफ ने कहा था कि अब भारत के साथ पर्दे के पीछे से कोई बातचीत नहीं होगी। पाकिस्तानी एनएसए ने दावा किया कि भारत कश्मीर में अगस्त 2019 में उठाए गए कदमों को वापस लेने में असफल रहा, इसलिए अब पर्दे के पीछे से कोई बातचीत दोनों देशों के बीच नहीं होगी। उन्होंने कहा कि हमने भारत को साफ तौर पर बता दिया था कि बातचीत को शुरू करने के लिए अगस्त 2019 के कदम को वापस लिया जाए। पाकिस्तान भले ही चीन को लेकर उदार बना हुआ है, लेकिन अपने ही जाल में लगातार फंसता जा रहा है। उसे हर ओर विरोध का सामना करना पड़ रहा है। अब उसके शहर ग्वादर में चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे यानी सीपीईसी का जबरदस्त विरोध हो रहा है। इस परियोजना के खिलाफ लोगों में इतना गुस्सा भर गया है कि अब धरना प्रदर्शन तक शुरू हो गया है। इस शहर के लोग थोड़ी थोड़ी दूरी पर बनी सुरक्षा चौकियों से परेशान है। इसके साथ ही इलाके में पानी और बिजली की भारी किल्लत, अवैध मत्स्यकी से आजीविका पर खतरे को लेकर भी व्यापक प्रदर्शन हो रहा है। कुछ राजनीतिक दलों के कार्यकर्ता, नागरिक अधिकार कार्यकर्ता और इन विषयों से सरोकार रखने वाले लोग पिछले एक सप्ताह से ग्वादर में पोर्ट रोड के वाई चौक पर प्रदर्शन के लिए जुट रहे हैं। ग्वादर पाकिस्तान के अशांत दक्षिण पश्चिमी बलूचिस्तान प्रांत का तटीय शहर है। खबर के अनुसार प्रदर्शनकारियों ने अनावश्यक सुरक्षा चौकियां हटाने, पेयजल एवं बिजली उपलब्ध कराने, पेयजल एवं बिजली उपलब्ध कराने, मकरान तट से मछली पकड़ने वाली बड़ी यांत्रिक नौकाएं हटाने तथा पंजगुर से ग्वादर तक ईरान सीमा खोलने की मांग की है। रैली के प्रमुख मौलाना हिदायत उर रहमान ने कहा कि जब तक मांगे मान नहीं ली जाती तब तक प्रदर्शन जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि सरकार इस क्षेत्र में लोगों की समस्याओं के समाधान के प्रति ईमानदार नहीं है। अफगानिस्तान के तालिबान प्रशासन ने नए इस्लामिक दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसके मुताबिक देश में टेलीविजन चैनलों पर सीरियल या डेली सोप में महिला एक्ट्रेस नहीं दिखाई जा सकती है। अफगान मीडिया को जारी किए गए इस तरह के पहले निर्देश में यह भी कहा गया है कि महिला टीवी जर्नलिस्ट अपनी रिपोर्ट पेश करते समय हिजाब पहनेंगी। यह आदेश अफगानिस्तान के Ministry for the Promotion of Virtue and Prevention of Vice की ओर से जारी किया गया है। मंत्रालय ने टीवी चैनलों को ऐसी फिल्में या कार्यक्रम दिखाने से भी मना किया है जिसमें पैगंबर मोहम्मद या अन्य सम्मानित शख्सियतों को दिखाया गया है। मंत्रालय के प्रवक्ता हकीम मुहाजिर ने कहा कि ये नियम नहीं बल्कि धार्मिक दिशा निर्देश है। नए दिशा निर्देशों को रविवार को सोशल मीडिया पर शेयर किया गया। तालिबान लगातार यह दावा कर रहा है कि उसके नए शासन में महिलाओं को भी जगह मिलेगी, लेकिन इसके बावजूद अभी तक महिलाओं पर कई पाबंदियों का ऐलान कर दिया जा चुका है, जैसे महिलाएं यूनिवर्सिटी में क्या पहन सकती है, क्या नहीं।
आदि आदि। इसके अलावा प्रेस की आज़ादी के लिए प्रदर्शन कर रहे कई अफगान महिला पत्रकारों के साथ मारपीट और शोषण के मामले भी सामने आ चुके हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।